हेलो दोस्तों, मेरे चैनल NKJ creations पर आपका स्वागत है। दादी नानी की बताई हुई बहुत ही कमाल के नुस्खे। नंबर 1, दूध में कलौंजी के दाने डालकर पीने से शरीर में ताकत आती है। नंबर 2, दही खाने से डिप्रेशन और दिमागी समस्या से छुटकारा मिलता है। नंबर 3, कच्ची गोभी के पत्ते चबाने से शुगर लेवल कम हो जाता है। नंबर 4, यदि गुर्दे में पथरी है तो पथरी को खत्म करने के लिए पुदीने का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें, इससे पथरी टूटकर गिर जाएगी। नंबर 5, वजन में ज़्यादा कमी आने लगे तो केला खाया करें, वजन दोबारा अपनी जगह पर आ जाएगा। नंबर 6, कच्चे प्याज को रोजाना सेवन करने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। नंबर 7, गन्ने के रस में थोड़ा सा अदरक का रस मिलाकर पीने से गर्मी का एहसास कम होता है। नंबर 8, आम के पत्ते को मुंह में चबाकर चटनी की तरह बना लें, फिर उस चटनी से दांतों पर रगड़ें, थोड़ी देर में दांत चमकने लगेगा। केमिकल से दांत साफ ना कराएं वरना दांत खराब हो जाएंगे। नंबर 9, मिट्टी के बर्तन में पानी पीने वाले इंसान के करीब बीमारियां नहीं आती हैं। नंबर 10, रात के वक्त 4 बादाम खाकर सोने से चेहरे की स्किन चमकदार और साफ रहती है। नंबर 11, आंखों में चमक लाने के लिए सोते वक्त एक कली किशमिश जरूर खा लिया करें। नंबर 12, गीली मिट्टी की खुशबू सूंघ लेने से सूंघने की शक्ति बढ़ जाती है और दिमाग को ताकत मिलती है। नंबर 13, गेंदे का पौधा सूंघने से दिमाग की रगें खुल जाती हैं। नंबर 14, अगर कोई बड़ी बीमारी लग जाए तो जितना हो सके रोटी कम खाएं और ताज़ा फल ज़्यादा खाएं। नंबर 15, प्लास्टिक के बर्तन में खाने से कैंसर की बीमारी होने का खतरा होता है। नंबर 16, अगर आप चूहों से तंग आ गए हैं तो चूहों के बिल के पास खाली अंडे का खोल रख दें, चूहे भाग जाएंगे। नंबर 17, इलायची दांत के नीचे रखकर चबाने से हिलते हुए दांत मजबूत हो जाएंगे। नंबर 18, जुबान के नीचे कलौंजी का दाना रखने से बढ़ता हुआ ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाता है। नंबर 19, कमर में दर्द रहने लगे तो गुलाब के अर्क से कमर की मालिश करें। नंबर 20, नारियल को पीसकर रोटी के बाद खा लेने से चेहरा जवान नजर आने लगेगा। नंबर 21, पका हुआ आम खाने से चेहरे पर निखार आता है। नंबर 22, रात को देर से सोने से इंसान की खूबसूरती खत्म हो जाती है। नंबर 23, खजूर खाने से काफी देर तक भूख नहीं लगती है, इसलिए सुबह खाली पेट खजूर खाने से शरीर में दिन भर एनर्जी बनी रहती है, जिससे हमें भूख कम लगती है। नंबर 24, रोजाना रात को सोने से पहले एक गिलास पानी में 10 से 12 किशमिश डाल दें। अगली सुबह खाली पेट किशमिश का पानी पी जाएं और इसके बाद किशमिश को चबाकर खा लें। रोजाना इसके सेवन से लीवर नेचुरल तरीके से साफ हो जाता है, साथ ही शरीर में मौजूदा एक्स्ट्रा फैट बर्न होने लगता है और शरीर से खून की कमी भी दूर हो जाती है। नंबर 25, अगर आप अपने शरीर में कमजोरी महसूस करने लगे तो दूध में भुने हुए चने डालकर खाने से आपके शरीर की कमजोरी खत्म हो जाएगी। नंबर 26, रात में 2 चम्मच मेथी दाना पानी में भिगोकर रखें और सुबह इसे चबा चबा कर खाएं। इसके बहुत फायदे हैं। इसके सेवन से बहुत सी बीमारियों से बचा जा सकता है। नंबर 27, यदि सफर में उल्टी आती है तो सफर में जाने से पहले पुदीने की डांडियां चबाने से उल्टी की समस्या नहीं होती है। नंबर 28, हाजमा खराब हो जाए तो कच्चा सलगम छिलके समेत खाएं, हाजमा ठीक हो जाएगा। नंबर 29, बदहजमी से बचना है तो खाना आहिस्ता आहिस्ता खाया करें। नंबर 30, जो बच्चे चीनी का ज़्यादा सेवन करते हैं उनका लीवर खराब रहता है। नंबर 31, खाना हमेशा ठंडा करके ही खाएं क्योंकि गर्म खाने से बरकत नहीं होती है। नंबर 32, करेले का पानी रोजाना पीने से चेहरे के दाग धब्बे दाने कभी नहीं पड़ेंगे और चेहरा साफ हो जाएगा। नंबर 33, दालचीनी को पीसकर माथे पर लगाने से सिर दर्द में आराम मिलता है। नंबर 34, यदि बच्चों के पेट में कीड़े हैं तो कीड़ों को खत्म करने के लिए कलौंजी पानी में उबालकर इस्तेमाल करें। नंबर 35, मुंह से बदबू आने लगे तो सुबह सवेरे सौंफ को पीसकर पानी के साथ पी लिया करें। नंबर 36, हड्डियों में दर्द और तकलीफ हो तो हड्डियों में जैतून के तेल की मालिश करने से दर्द जड़ से खत्म हो जाता है। नंबर 37, गर्मियों में पानी में पुदीना मिलाकर पीने से चेहरे पर झुर्रियां नहीं आती हैं। नंबर 38, गाजर कच्ची चबाने से आपका खून गाढ़ा नहीं होगा और गाजर दिल के दौरों से भी बचाती है। नंबर 39, अगर बच्चों को सर्दी खांसी है तो 1 चम्मच अदरक का रस लें, फिर उसे हल्का गर्म करें और इसमें शहद मिलाकर बच्चों को पिलाएं। 4 से 5 दिन लगातार ऐसा करने से बच्चों की सर्दी खांसी में आराम मिल जाएगा। नंबर 40, भुने हुए चने में गुड़ मिलाकर सुबह शाम भोजन करने के आधा घंटा बाद खाने से एनीमिया में आराम मिलता है। नंबर 41, किसी भी लोहे की कढ़ाई में नारियल के तेल को गर्म करें और उसमें करी पत्ते को डालकर काला होने तक पकाएं। जब पत्ते काले हो जाएं तो तेल को आंच से उतार लें और सिद्ध होने से 1 घंटा पहले हल्का गर्म करके इस तेल से सिर की मालिश करें। इससे बाल के झड़ने की समस्या खत्म हो जाएगी और यह आजमाया हुआ नुस्खा है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। नंबर 42, जो लोग दूध में गुड़ शामिल करके पीते हैं उनके पेट की चर्बी पिघलने लगती है और मोटापे से बहुत ही जल्द छुटकारा मिल जाता है और कब्ज का मसला नहीं होता है। नंबर 43, सौंफ का चूर्ण 2 चम्मच और नारियल का तेल 1 चम्मच, दोनों को 1 कप पानी में उबालकर इस्तेमाल करें। इससे कमर के दर्द में राहत मिलेगी। नंबर 44, फल खाने के बाद पानी ना पिएं, इससे तेजाब बनता है और सीने में जलन भी हो सकती है। नंबर 45, फटे होठों पर करेले का पानी लगाया जाए तो होठ ठीक हो जाएंगे। नंबर 46, जिन लोगों को बवासीर की प्रॉब्लम हो जाए वो गुड़ वाला शरबत बनाकर पी लिया करें, बवासीर की दिक्कत दूर हो जाएगी। नंबर 47, तली हुई चीज़ ज़्यादा इस्तेमाल करने से दाने कील मुहासे बढ़ते हैं और स्किन के लिए भी नुकसानदेह है और दिल की सेहत के लिए भी खतरा है। नंबर 48, ज़्यादा फ्राई हुई चीज़ों का इस्तेमाल करने से मोटापा बढ़ता है और शुगर लेवल भी बढ़ जाता है। नंबर 49, एक कपड़े में 5 सूखी लाल मिर्च को बांधकर अपने बिस्तर के नीचे रखिए। ऐसा करने से आपकी सेहत कभी भी खराब नहीं होगी। नंबर 50, अखरोट को पीसकर उसमें केले का जूस मिलाकर पिएं, बूढ़े हो जाएंगे तब भी चेहरा जवान जैसा दिखेगा। नंबर 51, डिप्रेशन के मरीज हों तो पुदीने की खुशबू सूंघा करें। नंबर 52, सूखे धनिए की चटनी बनाकर खाने से खांसी आना रुक जाती है। नंबर 53, चाय में सौंफ डालकर पी लिया करें, कब्ज कैसी भी हो खत्म हो जाएगी। नंबर 54, ताज़ा पानी लेकर उसमें हल्दी शामिल कर लें और पी जाएं, इससे बलगमी दमा दूर हो जाता है। नंबर 55, मुंह धोने से पहले चेहरे पर खीरे का रस लगाने से चेहरा सुंदर हो जाएगा। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलें। धन्यवाद।